नमस्कार, आज फिर हम आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत एक patra lekhan लेकर आए हैं। तो यह पत्र सीबीएसई बोर्ड हिंदी कोर्स से 2015 टर्म फर्स्ट में पूछा गया था। तो प्रश्न इस प्रकार है, आपके मोहल्ले में कई दिनों तक लगातार पानी नहीं आता और आता भी है तो वह पीने के योग्य नहीं होता। इसकी शिकायत करते हुए जल वितरण व्यवस्था में सुधार हेतु जल निगम की के अधिकारी महोदय को पत्र लिखिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप पत्र को ठीक से पढ़कर समझ लेंगे और दो बातें इसमें जानेंगे। एक तो पत्र लिखना किसको है और पत्र का विषय क्या है। तो पत्र लिखना किसको है, जल निगम के अधिकारी को, और इसका विषय क्या है, लगातार पानी नहीं आता है, ठीक, यानी पानी की समस्या है न आने की समय पर, और जल निगम के अधिकारी को पत्र लिखना। अब हम क्या करेंगे, इतना जानने के बाद उत्तर लिखेंगे। उत्तर में हम लिख देंगे जल निगम अधिकारी को शिकायत पत्र, ठीक। अगर इतना ना लिख पाओ तो सिर्फ लिख दो शिकायत पत्र। अगर ये भी ना लिखना है तो लिख देना ले, patra lekhan. तीन में से जो अच्छा लगे उसको लिख दो। अगर ये लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर हम लिख देंगे सेवा में, एक लाइन छोड़कर सेवा में, सेवा में के ठीक सामने लिख देंगे दिनांक। दिनांक हमने लिख दी बारह छः दो हज़ार और दो एक्स बना दिए, ताकि एक्स इसलिए बना दिए क्योंकि हम दिनांक छिपा लेते हैं। अगर आप चाहें सेवा में के ठीक सामने दिनांक ना लिखकर इसके नीचे भी लिख सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे, दोनों ही सही माने जाते हैं। फिर उसके बाद लिखेंगे जल निगम अधिकारी महोदय का खा गा नगर जबलपुर, ठीक। फिर एक लाइन छोड़ देते हैं, लिख देते हैं विषय पानी की समस्या को लेकर शिकायत। फिर एक लाइन छोड़ते हैं, लिख देते हैं महोदय। फिर एक लाइन छोड़ते हैं। अब हम लिखना शुरू कर देते हैं। उपयुक्त विषय के संदर्भ में विनम्र निवेदन है कि मेरा नाम काखागा है, मैं आज़ाद नगर का रहने वाला हूँ। मेरे मोहल्ले में पानी को लेकर बड़ी समस्या रहती है। एक तो नलों में प्रतिदिन पानी नहीं आता है, जिसके कारण पीने के पानी की समस्या बढ़ गई है। कभी-कभी पानी इतना गंदा आता है जिसे पिया नहीं जा सकता है, उसमें बदबू भी आती है। जब नलों से पानी नहीं आता है तब कभी-कभी मोहल्ले में पानी का टैंकर आता है। उस समय भीड़ बहुत हो जाती है और पानी के लिए मारामारी होती है। उस समय लोगों को पानी के लिए बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। अतः महोदय, आप इन समस्याओं का निदान कराते हुए सरल ढंग, सरल ढंग से, से और लिख देते हैं, ठीक है, सरल ढंग से साफ सुथरा पानी उपलब्ध कराने की कृपा करेंगे तो लोगों को पानी की समस्या से मुक्ति मिलेगी। ठीक, इतना लिखने के बाद फिर अंत में लिख देंगे जागरूक नगरवासी का खा गा। अब हम पूरा पत्र लिख देंगे तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा ये।
अब ये पूरा पत्र कैसा दिखाई देता है इसको हम और देख लेते हैं। ठीक है, जब हम पूरा पत्र लिख देंगे तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। देखो ये लिखा है उत्तर सेवा में जल विषय महोदय, और ये पत्र पूरा, और ये लिखा है जागरूक नगरवासी। ठीक है, तो अगर इस तरह से साफ सुथरा और आकर्षक पत्र लिखेंगे तो निश्चित तौर में आपको पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। पत्र लिखते समय क्या-क्या हमें सावधानी रखनी है। एक तो हमें पत्र को प्रारूप के अनुरूप ही लिखना है। अगर औपचारिक पत्र है तो औपचारिक पत्र के अनुसार, अगर अनौपचारिक है तो अनौपचारिक के अनुसार। ठीक, दूसरा जो हम ये पत्र में शब्द लिखते हैं, अब इसमें किसी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो उसके लिए क्या करेंगे, तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप इनमें वे ही सब उन शब्दों का ही प्रयोग करें जिन्हें आसानी से सही लिख सकते हो। जो शब्द आपको कठिन या मुश्किल लगते हो उनका प्रयोग बिल्कुल ना करें। ठीक, फिर उस और क्या ध्यान रखेंगे कि जैसे ये पत्र है इसको आप एक से दो बार देख कर लिख लें, तो पहले तो समझ लें, फिर देख कर लिख लें और बाद में इसको बगैर देख कर लिखें, फिर मिलान कर लें। अगर पत्र पूरा सही है तो आप सीख गए, अगर उसमें कोई गलतियां तो उसमें सुधार कर लेंगे। इसी तरह अगर हम अभ्यास और अन्य विषयों पर भी पत्र का करेंगे तो हम बहुत आसानी से ठीक ढंग से पत्र लेखन लिखना सीख जाएंगे। अगर कोई ऐसा विषय है जिस पर आपको पत्र लिखने में कोई कठिनाई आ रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज दें, और ये भी बताएं कि आपने पत्र कितने दिनों में लिखना सीखा और पत्र में क्या क्या कठिनाई आती है, आपको पत्र में क्या समस्या आती है, ये भी लिखकर भेज दीजिएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही, हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।